अप्रिय घटना जा कोई एक मान दोस्तों जब भी पंजाब का ख्याल मन में आता है तो लहराती फसलें, नाचते जूमते लोग, सूर्वीरों, योदाओं की गुर्बानी की कथाएं और गुर्बानी, सरवत का भला मांगने वाली गुर्बानी मन में आती है और पंजाब ने हमेशा देश को लीड किया है पंजाब ने किसी भी संकट के मौके देश को नेतरत दिया है चाहे वो आजादी का अंदोलन हो, चाहे आजादी के बाद हरे इनकलाब के रूप में, ग्रीन रेवलुशन के रूप में, अने के मामले में, अनाज के मामले में देश को आतन निर्भर करने का एक टास्क हो, तो पंजाब ने हمیशा लीड किया है और पंजाब के लोग हसने खेलने के लिए खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाईचारे पंजाब के लोगों की अमन शान्ती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले तो पंजाबी किसी भी हालत में ये बरदाश्ट नहीं करते इतिहास गवा है जिसने भी पंजाब के शोशल भाहिचारक सांज को जिसने भी पंजाब की आमन शांती को तोड़नी की रत्ती भर भी कोशिश की तो पंजाबियों नों उसका मूँ तोड़मा जवाब दिया आज मैं आपके सामने बैठा हूँ पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे नफर्तवरी स्पीच दे रहे थे कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे तो उन पर कारवाई की गई है और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं और उनको सक्ष सक्ष सजा दी जाएगी क्योंकि आम आदवी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमानधार पार्टी है पंजाब का अमन चैन और देश की तरक्की हमारी प्रात्मिकता है और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पनप्रयो उसको हम बक्षेंगे नहीं क्योंकि लोगों ने बारी बहुमत देकर हमां बहुत बड़ी जम्मेदारी दी है दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए हम ये करेंगे हम ये गैर करोनी काम करेंगे आप हमारा सादी जी बहुत असान है मुझे बहुत लोगों के फोन आए बहुत पेरेंट्स के फोन आए माता पिता के फोन आए के जी आपने बहुत अच्छा किया पंजाम में अमन और शांती रहनी चाहिए इस मामले में हम आपका साथ देंगे क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलत बुरी संगत में न पढ़ जाएं जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की स्कूल ओफ एमिनेंस की बच्चों को तरक्की और रोजगार दलवाने की बाते कर रहे हैं तो हमारे लिए प्रात्मिक्ता किताबे हैं हमारे लिए प्रात्मिक्ता लैप्टॉप और कंप्यूटर हैं हमारे लिए प्रात्मिक्ता कोई गैर समाजिक हत्यार नहीं है कि तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने इस अपरेशन के दुरान बहुत साथ दिया पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई एक कोई पत्थर जा कंकर चलने की भी घटना की रिपोर्ट नहीं आई इससे मेरा भी होसला बढ़ है कि लोग जो है वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो है नफरत की राजनिती नहीं करते हैं हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं हम सकूलों की बात करते हैं अस्पतालों की बात करते हैं बिजली की बात करते हैं इंफ्राशक्चर की बाते करत और अर्विंद केजरिवाल जी की गवाई में आमादी पार्टी जो है यह मैं बात कलियर कर देना चाहता हूं देशवासियों को, 130 क्रोड देशवासियों को, कि अर्विंद केजरिवाल जी की गवाई में हमारी पार्टी 100% सेकुलर पार्टी है, हम लोग किसी धरम के नाम पर जाती के नाम पर जा नफरत के नाम पर कभी भी राजनीती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कंपनी में बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे वो भी गलत है, मैं उनको कहना चाहता हूँ कि सपना भी लेना पंजाब में पंजाब की शांती को तोड़ने का ये आपकी गलत फहिमी होगी तो मैं एक वार फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशवाशन दिलवाता हूँ कि मेरा खून का कत्रा कत्रा मेरे दिल की एक एक धड़कन, मेरे एक एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है हाजिर है पंजाब के लिए मेरे खून का कत्रा और पंजाब जो है जवान जो हैं वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सराधों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात का हमें घरव है तो पंजाब की शांती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारने की सोचेगा भी तो सक्षे सक् यह हमारा वादा है और इसी लिए आपने हमें जुम्यदारी दिया है उस जुम्यदारी के अधार पर ही मैं कह रहा हूं कि पंजाब के लोग बिलकुल निश्चनत रहें पंजाब सेफ हाथों में है आमादी पार्टी की सरकार जो है वो आपकी सुरक्षा का दायत तो उठा हमारा अगर पंजाब नंबर वन सुबह बनेगा तो देश पूरी दुनिया में नंबर वन देश बनेगा इनकलाब जिंदबा जय है जमीन में रुकावट किसी का बेटा किसी की बहू किसी की बेटी किसी के वश में हो एक बार संपर्प जरूर करें स्पेशलिस्ट वशी करण वह मुट करनी A to Z समस्याओं का समधान